सिर्फ एक पत्ता, पुराने से पुराना घुटनों का दर्द हो, कमर का दर्द हो, एड़ी का दर्द हो या फिर हमारे हाथों की कलई का दर्द हो, मिनटों में गायब हो जाएगा। तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाली हूँ आक के पौधे के बारे में। आक जिसे कि आंकड़ा कहा जाता है, कई जगह पर मदार भी कहा जाता है। और ये जो पौधा होता है दोस्तों, ये बहुत ही आयुर्वेदिक पौधा होता है, बहुत सी बीमारियों को दूर करता है ये पौधा। इस पौधे की पत्तियों में कुछ ऐसे रसायन होते हैं दोस्तों जो कि गठिया के दर्द, जोड़ों के दर्द को बिल्कुल ही ठीक कर देते हैं। परंतु इन पत्तों का प्रयोग बहुत सावधानी पूर्वक करें दोस्तों। जब आप इन पत्तों को तोड़ेंगे ना, तो जैसे ही आप तोड़ेंगे इसमें सफ़ेद सफ़ेद सा लिक्विड निकलता है, सफ़ेद सफ़ेद सा दूध निकलता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होता है। इस दूध को आपको आपके चेहरे के आसपास बिल्कुल भी लगने नहीं देना है, ऐसा कहा जाता है। ये दूध यदि आंखों में लग जाता है तो अंधापन भी आ सकता है, इसलिए इसका प्रयोग बहुत ही सावधानी पूर्वक करें। इसके पत्ते बहुत उपयोगी हैं जोड़ों के दर्द के लिए। इसका जो फूल होता है ये भी बहुत उपयोगी है। साथ ही साथ इस पौधे की जड़ भी बहुत ज़्यादा उपयोगी है, चाहे जोड़ों का दर्द हो, चाहे जोड़ों में हमारे सूजन आ गई हो दोस्तों, ये बहुत ही पावरफुल होता है ये पौधा। इसकी पत्तियों को पीसकर इसका पेस्ट बनाया जाता है। ये जो देख सकते हैं आप, मैंने इतनी सारी पत्तियां तोड़ी तो बस इन्हें अब मैं धोकर पीस लूंगी। इस पेस्ट में एक चम्मच नमक डालकर, और इस पेस्ट को यदि आप अपने घुटनों पर लगाएंगे, एड़ी के दर्द पर लगाएंगे, कमर दर्द पर लगाएंगे, जहां भी आपको बहुत ज़्यादा दर्द है वहां पर लगाएंगे, आप देखेंगे दर्द तुरंत ही ठीक हो जाएगा। पेस्ट को लगा कर रखें, फिर कुछ पुराने कपड़े से आप बांध लें। ये जो पौधा होता है इसकी जो पत्तियां होती हैं बहुत ही बढ़िया दर्द निवारक होती हैं। इसके फूल भी दर्द को खींचने में बहुत ही मददगार होते हैं, खासकर जॉइंट पेन से हमें आराम दिलाते हैं। इसके फूलों का बहुत ज़्यादा प्रयोग होता है दोस्तों। इसके फूलों को पानी में उबालकर उस पानी में यदि हम अपने पैरों के पंजों को डुबाकर बैठते हैं ना दोस्तों, तो एड़ी का दर्द मिनटों में गायब हो जाता है। और इस पानी का प्रयोग यदि घुटनों में दर्द है तो घुटने में भी इसके पानी की, गरम-गरम पानी की सिकाई करें, आप देखें कि घुटनों का दर्द भी तुरंत ही ठीक हो जाएगा। तो पुराना बर्तन लिया है दोस्तों, क्योंकि थोड़ा सा ये पौधा जहरीला होता है, थोड़ा सा इसका उपयोग हम सावधानी पूर्वक ही करें तो ज़्यादा अच्छा है। इसकी पत्तियों में आप डाल सकते हैं सरसों का तेल, तिल का तेल डाल सकते हैं, या फिर आपके पास कैस्टर ऑयल, जिसे कि हिंदी में हम अरंडी का तेल बोलते हैं, कई जगह पर अंडी का तेल भी कहा जाता है, उसे भी डाल सकते हैं। कैस्टर ऑयल भी बहुत बढ़िया दर्द निवारक होता है, गठिया जैसी बीमारी में हमें बहुत राहत दिलाता है। जिन्हें भी अर्थराइटिस की परेशानी है दोस्तों, उन्हें इस घरेलू नुस्खे का एक बार प्रयोग जरूर करना चाहिए। बहुत ही सस्ता, बहुत ही आसान ये घरेलू नुस्खा है दोस्तों, जो कि गठिया को जड़ से खत्म करने का इससे सस्ता उपाय शायद आप नहीं जानते होंगे।
तो पत्ते के दोनों साइड ही मैंने तेल लगा लिया है। इस पत्ते को आपको ऐसे ही घुटने पर नहीं रखना है दोस्तों, अभी आपको इसको गर्म करना है। गर्म करने से इस पत्ते के अंदर जो रसायन होंगे दोस्तों, वह पत्ते में से थोड़े से बाहर आएँगे और फिर जब हम उसे गरम-गरम इस पत्ते को अपने जोड़ों के दर्द पर रखेंगे, चाहे वो घुटनों का दर्द हो, एड़ी का दर्द हो, चाहे हमारे पैर के पंजों का दर्द हो या हाथों की कलई का दर्द हो, तुरंत ही आप इस गरम-गरम पत्ते को उस जगह पर बांध लेंगे तो आप देखेंगे जॉइंट पेन से आपको बहुत आराम मिलेगा। तो पत्ते के चारों तरफ मैंने तेल को फैला दिया है दोस्तों। और जिन्हें डायबिटीज़ है दोस्तों, जिन्हें जिनका शुगर लेवल बढ़ा हुआ है, उनके लिए ये पत्ते बहुत ही फायदेमंद है। इन पत्तों को गर्म कर लें, जैसे कि मैंने अभी आपको दिखा रही हूँ, गैस के ऊपर तवा रख दिया है, तवे के ऊपर जो उल्टा हिस्सा है उस पर मैंने पत्ते को रखा है। दोस्तों तवे पर हम रोटी बनाते हैं तो थोड़ा सा डर रहता है कि भाई ये थोड़ा पौधा थोड़ा जहरीला है तो हम इसका प्रयोग सावधानी पूर्वक करें, इसलिए मैंने यहाँ पर तवे का बैक साइड लिया है। और भले हम इस तवे को मांझ लेंगे, धो लेंगे, परंतु फिर भी तवे का बैक साइड लें। और तवा अच्छा गर्म हो गया, आप देख सकते हैं पत्ते में कहीं कहीं आपको तेल के बबल्स दिख रहे होंगे। चिमटे की सहायता से मैंने दो बार इस पत्ते को उलट पुलट कर दिया है, ये देखिए तो पत्ता बढ़िया अच्छा सिक चुका है। और अब इस गरम-गरम पत्ते को आपको आपके जॉइंट पेन की जगह पर लगाना है। कमर दर्द है दोस्तों तो आप कम से कम दो से तीन पत्तों को गरम कर लें और अपने कमर में इन पत्तों को रख कर इसे बांध लें। कैसे बांधना है अभी मैं आपको वीडियो में दिखाने वाली हूँ। तो ये जो आंकड़े का पौधा होता है, आंख बोलते हैं दोस्तों, ये सूजन को भी कम करता है। यदि घुटने में आपके सूजन आ गई है, एड़ी में सूजन आ गई, कई बार बच्चे गिर जाते हैं, मोच लग जाती है, तब भी आप उस मोच की जगह पर, सूजन की जगह पर यदि बांधेंगे तो सूजन भी उतर जाएगी और साथ ही साथ आपको जोड़ों के दर्द से आराम मिलेगा। तो दो तीन तरह से प्रयोग कर सकते हैं। फूलों का जो पानी उबल रहा है आप देख सकते हैं, सारा फूलों का जो रसायन है, पोषक तत्व है, इस पानी में आ गए हैं। इस पानी में आप अपने पैरों को डुबा लें, मतलब बड़े बर्तन में डालकर। अगर एड़ी का दर्द है, घुटने का दर्द है, तो इस पानी से आप घुटने की सिकाई करें। गरम-गरम इस पानी से आप देखेंगे घुटने की सूजन भी उतर जाएगी और घुटने के दर्द से आराम मिलेगा। कमर में दर्द है तो भी आप इसके पानी, इसके फूलों के पानी से सिकाई जरूर करें। ये देखिए, अगर एड़ी में दर्द है तो आप इस तरह से किसी बड़े बर्तन में रख लें और इस पानी को आप डालते जाएं, तो एड़ी के दर्द से भी आपको बहुत ही आराम मिलेगा। गरम-गरम पानी डालें, थोड़ा इतना गरम डालें जितना कि आप लोग सहन कर सकते हैं, उतना गरम डालें। तो प्राचीन काल से ही दोस्तों आंकड़े की पत्तियों का प्रयोग किया आता जा रहा है। पुराने से पुराने, भयंकर से भयंकर जो दर्द होते हैं वह है घुटने का, उसके लिए इसका प्रयोग किया आता जा रहा है। आप देखेंगे कुछ दिन के इस्तेमाल से ही कमर दर्द, एड़ी का दर्द, घुटने का दर्द बिल्कुल ही ठीक हो जाएगा। और ये पौधा आप सोच रहे हैं अरे ये कहाँ मिलेगा, कहीं भी सड़क के आसपास किनारे लगा रहता है। जंगली पौधा है, वैसे तो इसका आयुर्वेदिक महत्व बहुत है, परंतु ये पौधा आपको जगह-जगह लगा दिख जाएगा। मैदानी इलाके में, मै, खुले मैदान में दिख जाएगा, सड़क के किनारे आपको दिख जाएगा, बहुत आसानी से पौधा दिख जाता है। पैरों के तलवे में यदि दर्द है तब भी इसके गरम-गरम पत्ते को आप इस तरह से पैर के तलवे में रखें और बांध लें। जिन्हें डायबिटीज़ है वे भी इसके पत्ते को एड़ी में रखें, इस तरह से पैरों के पंजे में रखें, बांध लें। बांधने के लिए आपको यहाँ इस्तेमाल करना है धागे का। धागे की सहायता से इस गरम-गरम पत्ते को चारों तरफ अच्छी तरह से लपेट लें ताकि यह हमारे पैर पर बंधा रहे। घुटने पर भी आप इसे धागे की मदद से बांध सकते हैं। कमर में 3 से 4 पत्ते रखें आप अपनी कमर में और धागे की मदद से आप लपेट लें कमर के चारों तरफ, ताकि ये पत्ता आपके जोड़ों के दर्द की जगह पर बंधा रहे और इसका पूरा असर आपको मिलता रहे। आप चाहें तो इस समय पैर पर कोई पुराना मोजा भी पहन सकते हैं। आपको ऐसा लग रहा है हम घर का काम कैसे करेंगे, कोशिश करें कि इस पत्ते को आप रात के समय बांधकर रात भर लगा रहने दें और रात भर लगे लगे ही आप सो जाएं। कोई साइड इफेक्ट नहीं दोस्तों। पुराने समय से इसका प्रयोग किया आता जा रहा है जोड़ों के दर्द, हड्डियों के दर्द, मांसपेशियों के दर्द से छुटकारा पाने के लिए। और ये जो प्रयोग है दोस्तों, इससे, इसके प्रयोग से आप देखें कुछ दिन तक आप इसका प्रयोग करें, आपको खुद को लगेगा अरे वाह, जो हमारे को एड़ी में इतना भयंकर दर्द था वह बिल्कुल ही ठीक हो गया है। ये देखें तो इस तरह से धागे से बांध लेंगे ना तो ये इधर उधर हिलेगा नहीं। आप कोई भी पुराना मोजा पहन सकते हैं आप, तो इससे आपको जोड़ों के दर्द से बहुत ही ज़्यादा आराम मिलेगा दोस्तों। बाज़ार में तो तरह तरह के क्रीम आती हैं, तरह तरह की गोलियां, दवाई हम खाते हैं जोड़ दर्द की, परंतु वापस हमें वो होने लग जाता है जैसे ही दवाई खत्म होती है। ये बहुत ही बढ़िया बिना पैसे खर्च किए हुए सस्ता नुस्खा है और इसका इस्तेमाल आप देख सकते हैं पुराने समय में भी हमारे जो पूर्वज थे वो भी इसी का प्रयोग करते थे, आंकड़े की पत्तियों का। तो इसे बांधने के बाद मैं एक पुराना मोजा ले आई हूँ और पुराना मोजा मैं पैर पर डाल दूंगी ताकि पत्ता चिपका रहे। रात भर इसे लगाकर आप सो सकते हैं। शुगर जैसी बीमारी खत्म होगी, एड़ी का दर्द खत्म होगा। इसी तरह से आप घुटने में भी बांध सकते हैं। इसका वीडियो भी मैंने अपने चैनल पर शेयर किया है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को एक छोटा सा लाइक जरूर दें। साथ ही साथ मेरे चैनल शिखा's किचन को यदि अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही दोस्तों मुझे कमेंट जरूर करिएगा कि वीडियो कैसा लगा, इन्फॉर्मेशन कैसी लगी और इस आग के पौधे को आप जरूर ट्राई कर सकते हैं यदि आपको जॉइंट पेन, अर्थराइटिस।